दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। जी हाँ दोस्तों, साल उन्नीस सौ नवासी में आई थी फ़िल्म मैंने प्यार किया। 29 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी को रिलीज़ किया गया था इस फ़िल्म को और साल उन्नीस सौ नवासी की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फ़िल्म बनी थी मैंने प्यार किया और इस फ़िल्म में सलमान खान और भाग्यश्री मुख्य किरदारों में नजर आए थे। और सलमान खान को भी इसी फ़िल्म से पहचान मिली थी। उनके करियर की उस टाइम की सबसे बड़ी फ़िल्म बनी थी ये, पहली ऐसी फ़िल्म बनी थी सलमान खान की ये मैंने प्यार किया। इस फ़िल्म से दर्शकों के दिलों पे छा गए थे, राज करने लगे थे। उसके बाद सलमान खान एक के बाद एक सीढ़ियाँ चढ़ते चले गए और आज बॉलीवुड के सुल्तान कहलाते हैं। जहाँ दोस्तों, अगर बात करें सलमान खान की तो सलमान खान के जो फैंस हैं, जो उनके चाहने वाले हैं, उनकी फ़िल्मों का बड़ी बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। और सलमान खान करे भी क्यों ना, क्योंकि सलमान खान ने अपने करियर में एक से बढ़कर एक सुपरहिट फिल्में देकर दर्शकों का दिल जीता है और लोगों के दिलों में अपनी एक अलग पहचान बनाई है। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको बताते हैं मैंने प्यार किया फ़िल्म की पांच सच्ची बातों के बारे में, तो आप बने रहिएगा इस वीडियो के साथ। नंबर एक, दोस्तों मैंने प्यार किया फ़िल्म में सलमान खान और भाग्यश्री ने एक साथ काम किया था। मैंने प्यार किया फ़िल्म भाग्यश्री की पहली फ़िल्म थी और इस फ़िल्म के गाने में कबूतर जा जा एक गाना था इस फ़िल्म में, और कबूतर जा जा के आखिर में सलमान खान को भाग्यश्री को बाहों में भरना था। सलमान खान ने जब भाग्यश्री को गले लगाया तो भाग्यश्री ज़ोर ज़ोर से रोने लगी और इसके बाद सलमान खान काफ़ी घबरा गए, क्योंकि भाग्यश्री को रोता हुआ देखकर सलमान खान ने सोचा कि पता नहीं मैंने ऐसी क्या गलती कर दी। तो जब उन्होंने भाग्यश्री से पूछा कि मैंने कुछ गलत तो नहीं किया, तो भाग्यश्री ने इसका जवाब दिया कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। तो उस टाइम फिल्म की शूटिंग तकरीबन तीन घंटे तक रुकी रही थी और उसके बाद जब तीन घंटे के बाद भाग्यश्री नॉर्मल हुई तो फिल्म के डायरेक्टर जो थे सूरज बड़जात्या ने बनाई थी ये फिल्म, और सूरज बड़जात्या ने जब भाग्यश्री से पूछा कि क्या हुआ था तो तब भाग्यश्री ने बताया कि वो रूढ़िवादी परिवार से हैं और आज से पहले उन्होंने किसी को भी गले नहीं लगाया था और इस वजह से मुझे रोना आ गया था। नंबर दो, दोस्तों आपको ये जानकर बेहद हैरानी होगी कि फ़िल्म मैंने प्यार किया, इस फ़िल्म का बजट था सिर्फ दो करोड़ और इस फ़िल्म ने इंडिया में कमाए थे चौदह करोड़ और पूरे वर्ल्ड में अट्ठाईस करोड़, और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। नंबर तीन, भाग्यश्री रूढ़ी सॉरी दोस्तों रूढ़िवादी परिवार से थी, इसलिए उन्होंने फ़िल्म में कोई भी किसिंग सीन करने से मना कर दिया था। भाग्यश्री के पिताजी ने उन्हें केवल चूड़ीदार पहनने की इजाज़त दी थी। फ़िल्म के लिए पहली बार उन्होंने जीन्स और वन पीस ड्रेस पहनी थी। 2015 में एक इंटरव्यू के दौरान सलमान खान ने बताया था कि भाग्यश्री के मना करने के बाद जब सूरज जो सूरज बड़जात्या फ़िल्म के डायरेक्टर थे, तो सलमान खान के मना करने के बाद सूरज बड़जात्या ने किस सीन में दोनों के बीच कांच की दीवार लाने का आइडिया दिया था, यानी कि जब जो किस सीन हुआ था सलमान खान और भाग्यश्री के बीच में, तो उसमें एक बीच में शीशा लगा दिया गया था, शीशे का इस्तेमाल किया गया था। नंबर चार, फ़िल्म मैंने प्यार किया की कहानी लिखने में सूरज बड़जात्या को पूरे दस महीने लगे थे और फिल्म का पहला हाफ छः महीनों में तैयार हुआ था और जबकि दूसरा हाफ चार महीनों में पूरा हुआ था। नंबर पाँच, मराठी फिल्मों का बड़ा नाम रहे लक्ष्मीकांत बेर्डे को तो आप जानते होंगे। लक्ष्मीकांत बेर्डे ने इस फिल्म से हिंदी फिल्मों में डेब्यू किया था और इसके बाद से उन्हें नब्बे के दशक में तकरीबन हर फिल्म में लीड कॉमेडियन के तौर पर देखा जाता था। तो दोस्तों, आपको मैंने प्यार किया फिल्म कैसी लगी थी आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और आप अपनी राय भी हमें ज़रूर लिखिएगा कमेंट में। मैं फिर मिलूंगा आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you.